धर्म को काला धंदा बना दिया है जिन लोगों के पास पैसा है उन्हें मूर्ती के सामने बैठा कर दर्शन करवाया जा रहा है जिनके पास नहीं है वह मूर्ती से 20 मीटर दूर लाइन में धक्के खा रही है महाकाल मंदिर में उस वक्त अजीद से स्थती हो गई जब एक महिला ने हंगामा खड़ा कर दिया मुजूर्ग महिला भी वी आईपी दर्शन के सिस्टम पर भड़ा कुठी महिला पहले एक महिला पुलिस कर्मी से उलज गई और सवाल करने लगी इसके बाद बुजूर्ग महिला एक पुरुष पुलिस कर्मी से भी उलज गई इसके बाद महिला साड़े तीन फुट की बैरिकेटिंग कूद कर गणेश मंडपम से नंदी हॉल में प्रवेश कर गई सुरक्षा कर्मी कुछ समझ पाते उसके पहले ही महिला सीधे गर्ब ग्रह में पहुची यहां भी पुजारियों के साथ उनकी बहस होती रही वरा लगा मुझा समझ है कमागा बर्ज करना ुछसमी है कि मix उकmaybe घ्सक्राइब आपक पहां पहां कि मएला सकति कर तो तो भूद समझा दरसन महिला दर्शन करने वालों की भीड की वजह से भगवान महाकाल के दर्शन दूर से भी नहीं कर पा रही थी जिससे वो गुस्सा हो गई और अव्यवस्थाओं को लेकर उसने हंगामा खड़ा कर दिया बतादे के मौके पर मौझूद सुरक्षा कर्मी और पुलिस कर्मियों ने महिला को रोकने की भी कोशिश की लेकिन बेकाबू और गुस्से से आग बबुला महिला किसी के सुनने को तयार नहीं थी महिला ने गर्ब रह में ही चिलाना शुरू कर दिया मौझूद महिला को जब सुरक्षा कर्मियों ने रोकने की कोशिश की तो महिला ने गुस्से में उन्हें धक्का मारा और बैरिकेड्स कूद कर सीधे गर्ब ड्रह में जा पहुची महिला ने भगवान महकाल का भी शेक किया और बाहर निकल गई बतादे कि मंदिर में दो लाइन में लोग दर्शन करते हैं एक निशुलक दर्शन की तो वहीं एक वो लाइन होती है जिसमें 250 रुपए की रसीद कटपाने के बाद लोग जाते हैं इस बात की जानकारी नहीं है कि महिला ने 250 की रसीद ली थी या महिला आम दर्श नार्थियों के साथ ने शुलक वाली लाइन में लगकर मंदर में आई थी और 250 रुपए की रसीद की लाइन में पहुँच गई जहां से बैरिकेटिंग कूद सीधा गर्ब ग्रह में याया है